Hello, welcome to best technical academy. मैं हूं सचिन कुमार, स्वागत है आपका बेस्ट Technical Academy पे। तो जैसा कि आप लोग देख रहे थे कि हम लोग लेक्चर फाइव तक हम लोग कंप्लीट कर चुके थे रेलवे इंजीनियरिंग में। तो आज हम लोग जो आगे देखने वाले हैं इसमें आपका sleepers हम लोग देख रहे थे, तो आज हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। तो टाइप्स ऑफ sleepers हम लोग देखेंगे। तो टाइप ऑफ sleepers में आपका क्या कौन कौन सा हो जाएगा, जैसे कि वुडन स्लीपर हो जाएगा, आयरन स्लीपर हो जाएगा और आपका कास्ट आयरन स्लीपर हो जाएगा, स्टील स्लीपर हो जाएगा और कॉन्क्रीट स्लीपर आपको देखने को मिलेगा। तो आ, किसका कहाँ पर यूज करते हैं, किसका कितना एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, ये सारा कुछ हम लोग चारों का देखेंगे, ठीक है। चलिए, ठीक है, तो ये सारा कुछ हो जाएगा। उसके बाद इसका चार टाइप कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग ब्लास्ट देखने वाले हैं, इसके बाद हम लोग ब्लास्ट देखेंगे। ओके, ठीक है, तो आते हैं, समझते हैं क्या होता है, इसका प्रॉपर्टीज़ क्या है, सारा कुछ हम लोग देखते हैं। चलिए, तो सबसे पहले अगर बात करते हैं तो टाइप्स ऑफ स्लीपर में चार टाइप का आपको स्लीपर मेनली देखने को मिलता है। कौन कौन सा? एक वुडन स्लीपर होता है, एक स्टील स्लीपर होता है, कास्ट आयरन स्लीपर होता है और एक कॉन्क्रीट स्लीपर देखने को मिलता है। वुडन स्लीपर की बात करें तो it is the most ideal type of sleepers and with passage of time it is its utility not decrease. मतलब यही एक ऐसा मतलब वुडन वाला इतना बढ़िया है कि जब से रेलवे का शुरुआत हुआ है तब से इसका यूज किया जा रहा है। और ऐसा नहीं है कि कुछ चीज़ होता है कि समय के साथ क्या हो जाता है, या तो उसमें मतलब उसका यूटिलिटी कम हो जाता है या फिर नया चीज़ आ जाता है तो उसको क्या करते हैं, उसको हम लोग हटा देते हैं और नया चीज़ का यूज करना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, लकड़ी का जो वुडन स्लीपर का जो है आज भी उतना ही अच्छे तरीके से यूज होता है जो कि पहले यूज होता था, ठीक है। यानी कि इसका यूटिलिटी जो है आज भी उतना ही बढ़िया से मेंटेन है। It is the most ideal type of sleeper and with passage of time its utility has not decrease. इसका यूटिलिटी अब भी उतना ही बरकरार, उतना ही इंपॉर्टेंट आज भी है स्लीपर बनाने के लिए। There are two categories of wooden sleepers. तो वुडन sleepers में भी आपको दो टाइप का दिखेगा, एक हार्डन दिखेगा, एक सॉफ्ट दिखेगा। तो हार्डन sleepers की अगर बात करें, हार्डवुड स्लीपर की बात करें तो एक साल टीक इसका एग्जाम्पल होता है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना जरूरी है। इसका एग्जाम्पल हार्डवुड की बात करते हैं तो साल टीक होता है। और सॉफ्ट की अगर बात करेंगे तो इसमें आपको चीड़, देवदार दिखेगा, फिर दिखता है, ठीक है, इसमें साल टीक दिखता है, ओक दिखता है, ठीक है, ओ एक की ओक दिखता है इसमें, फिर दिखता है एफ आई आर। चलिए, तो आगे बात करते हैं कि एडवांटेज ऑफ वुडन स्लीपर क्या है। वुडन स्लीपर अगर यूज करते हैं तो इसका क्या एडवांटेज हमारे पास है, उसको समझते हैं। तो cheap and easy ईजी टू मैन्युफैक्चर, इसको क्या कर सकते हैं, आ, सस्ता है, लकड़ी आसानी से मिल जाएगा, मतलब आसानी से नहीं लेकिन क्या होगा कि स्टील और कंक्रीट के कंपेरिजन में क्या है, ये सस्ता है और ये मतलब easily cheap and easy to manufacture, यानी इसको आसानी से बस काटा काटा बनाया जा सकता है, ठीक है, काट कूट के इसको बनाया जा सकता है। Very useful for heavy loads and high speed trains, तो बढ़िया लकड़ी का यूज करेंगे तो क्या होगा, उसको क्वालिटी भी बढ़िया होगा। ऐसा नहीं कि लकड़ी का जो इमारत बनता है वो कमज़ोर होता है, अगर बढ़िया लकड़ी का यूज करेंगे, एक से एक लकड़ी है उसका स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा होता है, तो अगर बढ़िया लकड़ी का यूज करेंगे, बढ़िया टिम्बर वुड का यूज करेंगे तो क्या होगा, उसमें हैवी लोड्स लेने का भी क्या होगा, कैपेसिटी होगा, और हाई स्पीड ट्रेन भी क्या करेगा, उस पर आसानी से दौड़ जाएगा, उसे कोई डी अलाइनमेंट होने का टेंशन नहीं है रेल्स का। आगे बात करते हैं absorb shocks and dampens vibrations and properly. इसमें क्या होगा कि जो भी शॉक्स होता है, जैसे कि कोई भी रेलगाड़ी दौड़ रहा है तो उस पर क्या होगा, बहुत सा वाइब्रेशन देखने को मिलता है उसमें। तो क्या करेगा कि लकड़ी की वजह से क्या करता है, लकड़ी क्या करेगा यहाँ पे इसको एब्जॉर्ब करने का काम करता है, वाइब्रेशन को कम करने का काम करता है। आगे बात करते हैं can be handled easily without damage. इसको बिना डैमेज किए हुए इसको क्या कर सकते हैं, आसानी से एक जगह से दूसरे जगह पर ट्रांसपोर्टेशन भी इसका कर सकते हैं, यूज इसको आसानी से हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं इसमें हम लोग, तो alignment can be corrected easily. तो इसमें अगर अलाइनमेंट इधर उधर हो जाता है, जिसमें क्या करते हैं इसके, इसमें क्या करते हैं अलाइनमेंट हम इसको सही से कर सकते हैं, घिस के, कहीं अगर टैटूड हो जाता है क्या करते हैं इसको घिस घास के सही कर लेते हैं हम लोग। Can be use with और विदाउट ब्लास्ट, तो इसको हम लोग विथ ब्लास्ट या फिर विदाउट ब्लास्ट भी हम इसका क्या करते हैं इस्तेमाल हम लोग कर लेते हैं। Most suitable for track circuiting, तो ट्रैक सर्किटिंग में इसका मेनली यूज किया जाता है। आगे बात करते हैं suitable in the areas having yielding formation, तो अगर जहाँ कहीं ऐसा एरिया है जहाँ पे क्या हो लकड़ी आसानी से मिल रहा है तो वहाँ पे इसका तो यूज और ज़्यादा हो जाता है। अगर ऐसा एरिया जहाँ लकड़ी लाना कठिन है तो वहाँ पे हम लोग कुछ और का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ऐसा एरिया जहाँ पे आसानी से लकड़ी मिल रहा है तो बस वहाँ पे जाइए काट कूट के अपना इस्तेमाल कर लेंगे हम लोग। आगे बात करते हैं डिसएडवांटेज ऑफ वुडन स्लीपर्स, तो ये वुडन स्लीपर्स है इसका क्या डिसएडवांटेज है उसको समझना है। तो एक तो ऐसा लगता है कि मान ली मान के चलते हैं कि कोई कीट पतंग आ गया तो उसको क्या करेगा, डैमेज करेगा, तो एक तो ये बेसिक हम लोग समझ सकते हैं। Do not maintain the gauge accurately, ये क्या करता है, जो गेज डिस्टेंस होता है, जो गेज हम लोग जानते हैं रेल्स का इनर साइड का जो डिस्टेंस होता है उसको क्या बोलते हैं, गेज बोलते हैं। तो ये गेज को सही तरीके से मेंटेन, मतलब स्टील के कंपेरिजन में मतलब कितना भी है तो ये नेचुरल तरीके से आया है, नेचुरल प्रोडक्ट है, तो क्या होगा इसमें थोड़ा बहुत तो मतलब ऐसा तो नहीं है कि मशीन में डाले हैं निकाल दिए हैं तो एकदम करेक्ट मिलेगा, इसमें थोड़ा बहुत तो अलाइनमेंट में प्रॉब्लम होगा ही। तो इसी को यही बोल रहा है कि do not maintain the gauge accurately, इसमें देखने को नहीं मिलता है। Easily develop cracks with better packing, तो इसमें आसानी से क्या होता है क्रैक देखने को मिलता है। Susceptible for the hazards, fire hazards, यानी कि इसमें आग लगने का भी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी होता है, ठीक है।
आगे बात करते हैं, it has lesser life due to wear decay and attack by vermin, यानी कि इसमें कीट पतंगा अगर लग जाता है तो उसकी वजह से भी क्या होता है आपका इसका जो ड्यूरेबिलिटी होता है कम जाता है, ठीक है, ये डीके होने लगता है, वियर होता है, डीके होना स्टार्ट कर देता है, इसकी वियर, वियर डीके होने लगता है किसकी वजह से, वर्मिन की वजह से, कीट पतंगे की वजह से क्या होगा, ये ख़राब होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये भी इसका क्या है, डिसएडवांटेज है। स्क्रैप वैल्यू is लो, तो स्क्रैप वैल्यू क्या होता है कि आ, कोई भी चीज़ हम लोग बनाते हैं, जैसे बिल्डिंग बनाते हैं या फिर कोई भी चीज़ हम लोग बनाते हैं, तो एक उसका क्या होता है कि लाइफ टाइम होता है। लाइफ टाइम के बाद क्या करना पड़ेगा, उसको उसको तोड़ के हटाना पड़ेगा, नहीं तो अगर बिल्डिंग ही बना है लाइफ टाइम के बाद उसको तोड़ नहीं रहे हैं, जब उसका एज खत्म हो रहा है तोड़ नहीं रहे हैं, फिर भी उसमें रह रहे हैं, तो क्या होगा, एक दिन बिल्डिंग गिर जाएगा और हम लोग दब जाएंगे उसमें। तो क्या करते हैं उसे, जैसे ही लाइफ खत्म होता है उसको तोड़ ताड़ के उसको हटाते हैं। तो उसको तोड़ने के बाद जो प्रोडक्ट मिलता है उसका क्या वैल्यू है उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, स्क्रैप वैल्यू बोलते हैं। उसी तरह लकड़ी के केस में होगा तो इसका जो स्क्रैप वैल्यू होगा क्या होता है इस केस में काफ़ी लो होता है। आगे बात करते हैं स्टील sleepers. तब हम लोग ये अपना हो गया वुडन sleepers का, अब हम लोग स्टील sleepers के बारे में देखते हैं। तो about twenty percent of the track in Indian railway, यानी कि बीस परसेंट इंडियन रेलवे का किससे बना हुआ है, स्टील से बना हुआ है। Okay, they are in form of steel trough on which rails are fixed by keys और नट्स। इसमें क्या होता है, कीज और नट्स का इस्तेमाल करके क्या करते हैं, स्टील में हम लोग इसको जोड़ने का काम करते हैं, रेल्स के रेल्स को हम लोग क्या करते हैं, sleepers में जोड़ने का काम करते हैं कीज और नट्स की हेल्प से, ठीक है। तो आते आगे आते हैं इसमें और आगे हम लोग एक्स्ट्रा इसका जो पॉइंट्स है, इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज है स्टील्स का हम लोग इसका देखते हैं, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड पे। चलिए तो आगे देखते हैं एडवांटेजेस ऑफ स्टील स्लीपर के बारे में हम लोग देखते हैं। तो अगर बात करते हैं एडवांटेजेस ऑफ स्टील स्लीपर का तो क्या होगा, इसमें अलाइनमेंट हमको क्या दिखेगा, अच्छा दिखेगा, उसके जैसा नहीं है इसमें। तो अलाइनमेंट एक एडवांटेज तो है कि अलाइनमेंट इसका अच्छा होगा। समझते हैं easy maintenance and adjustment of gauge compare to other sleepers, यानी कि इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, गेज को भी अच्छे से क्या कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं। और क्या है, इजी मेंटेनेंस, इसको easy maintenance and adjustment of gauge, यानी कि मेंटेन तो अच्छे से कर ही सकते हैं, साथ में क्या है इसका जो गेज होगा वो भी हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रॉपरली हम इसको दे सकते हैं। ईजी टू हैंडल, इसको क्या कर सकते हैं, आसानी से हैंडल कर, कर सकते हैं। जैसे कि आपका लकड़ी का कर रहे थे, टिम्बर का कर रहे थे, वुडन का कर रहे थे, उसी तरह इसको भी क्या कर सकते हैं, ईजी टू हैंडल है। They are light in weight compare to the other sleepers, यानी कि क्या है, ये जो है लाइट इन sleepers है comparison to the other sleepers. जैसे कंक्रीट कंक्रीट के कंपेरिजन में बात करें तो इसके कंपेरिजन में क्या होगा, लाइट इन वेट होगा। सिंपल प्रोसेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, इसको बनाना आसान है, लॉन्गर लाइफ होगा, बेटर लेटरल रिजिडिटी होगा। इसमें रिजिडिटी की बात करें तो कैसा होगा, बेटर होगा। आगे बात करें free from decay and attack by vermins, तो इसमें क्या होगा, इसमें कोई किसी तरह का डीके नहीं होगा, इसमें कोई वर्मी अटैक देखने को नहीं मिलता है।
Not susceptible to fire hazard, तो इसमें क्या होगा, स्टील में आग लगता है कभी, स्टील में तो आग लगता नहीं है, तो ये क्या है कि नॉट ससेप्टेबल टू होगा, यानी कि आग लगने का इसमें पॉसिबिलिटी नहीं होगा। अब बात करते हैं कुछ डिसएडवांटेज की। तो प्रोन टू कोरोजन, लेकिन इसमें क्या है डिसएडवांटेज में कि इसमें आग तो नहीं लगेगा, लेकिन क्या होगा, कोरोजन आपको देखने को मिलेगा। और इसका एक और प्रॉपर्टी है गुड स्क्रैप वैल्यू। तो गुड स्क्रैप वैल्यू का मतलब क्या हो गया कि अगर ये समय के बाद ख़राब हो जाता है, ख़राब इन द सेंस कि इसका जो टॉप का जो लेयर होगा उबड़ खाबड़ हो जाएगा थोड़ा, पटरी, पटरी पे बार बार गाड़ी दौड़ते दौड़ते क्या हो जाएगा, ऊपर का लेयर जो स्मूथ था वो स्मूथ नहीं रह पाएगा, तो उसकी वजह से उसको बदलने का समय एक आ जाएगा, ख़राब होगा। हर चीज़ का एक लिमिट टाइम होता है, उसके बाद वो ख़राब होता ही है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, इसका जो स्क्रैप वैल्यू होगा काफ़ी अच्छा होगा, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, इसका स्क्रैप वैल्यू काफ़ी अच्छा होगा। आगे बात करते हैं डिसएडवांटेज ऑफ स्टील स्लीपर्स की बात करें करते हैं तो प्रोन टू कोरोजन, ये क्या है, इसमें कोरोजन, कोरोजन होने का पॉसिबिलिटी होता है। तो develop cracks to rail seat और नियर लग्स, तो कहाँ पे आपको क्रैक देखने को मिलता है, इसमें रेल सीट और नियर लग्स के आसपास आपको क्रैक देखने को, जहाँ पर स्ट्रेस बढ़ेगा, जहाँ पे बेंडिंग होने का पॉसिबिलिटी है, वहाँ पे आपको क्या होगा, क्रैक देखने को मिलता है। अनसुटेबल फॉर ट्रैक सर्किटिंग, तो ये क्या है, ट्रैक सर्किटिंग के लिए क्या है, अनसुटेबल है। Can only be use for type of rails, can only be use for type of rails for which it is manufactured. तो आप जिस काम के लिए बस बनाया हो उसी काम के लिए इसका यूज कर सकते हैं हम लोग, ऐसा नहीं कि इसको उखाड़ के फिर कहीं इसका और यूज कर लिए, ऐसा कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। आगे बात करते हैं कास्ट आयरन स्लीपर्स की बात करते हैं, तो इसको सी आई स्लीपर्स भी हम लोग बोलते हैं। तो कास्ट आयरन में क्या होगा कि इसमें एक एडवांटेज ये भी होगा कास्ट आयरन में कि इसमें क्या हो रहा था, जंग लग रहा था, इसमें अब जंग नहीं लगेगा क्योंकि इसमें कार्बन का कंटेंट हम लोग बढ़ा देते हैं। C I sleepers are either pod type और प्लेट टाइप, तो ये एक पॉइंट है इसमें, या तो पॉड टाइप का होगा, बस इतना याद रखना है कि या तो पॉड टाइप होगा या तो प्लेट टाइप होगा। इतना डीप में जाने की जरूरत नहीं है कि पॉड टाइप कैसा होता है, प्लेट टाइप कैसा होता है, इतना डीप में जाने की जरूरत नहीं है। इस पॉइंट को याद रखना तो याद रखिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। Advantage of C I sleepers over steel trough sleeper, तो क्या क्या इसका एडवांटेज देखते हैं। तो कोरोजन इसमें क्या होगा, लेस होगा, lesser liable to crack at rail seat, तो रेल सीट के आसपास क्या होगा, क्रैक होने का पॉसिबिलिटी कम होता है। ईजियर टू मैन्युफैक्चर है इसको। हायर स्क्रैप वैल्यू इसी के जैसा कैसा होगा, इसमें भी तो आइडिया नहीं है, जिसका स्क्रैप वैल्यू इसका भी क्या होगा, हाई होगा। Retain alignment well due to keel at the bottom, इसका इसमें एक एडवांटेज ये भी होगा कि इसका जो अलाइनमेंट होगा सही रखना, आ, मतलब इसको इसका जो अलाइनमेंट होगा उसको मतलब सही रखा जा सकता है। ऐसा नहीं है कि समय आया तो डिसलाइन डिलाइन हो जाएगा आपका रेल, ठीक है, या फिर स्लीपर जो होगा डिलाइन हो जाएगा। तो एक बार बना दिए तो मतलब ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि वो अलाइन ही रहेगा, एक ही डायरेक्शन में रहेगा।
अब कुछ डिसएडवांटेज की बात करते हैं। Disadvantage of C I sleepers over steel trough sleepers. तो गेज मेंटेनेंस आर डिफिकल्ट, इसमें क्या है, गेज मेंटेनेंस करने में प्रॉब्लम होता है। एफर्ट्स लेसर लेटरल स्टेबिलिटी, तो इसमें क्या है, स्टेबिलिटी की अगर बात करें तो लेस लेसर होगा इसमें, एफर्ट लेसर लेटरल स्टेबिलिटी इसमें देखने को मिलेगा। Unsuitable for track circuited lines, तो ये अनसुटेबल है किसके लिए, ट्रैक सर्किटेड लाइंस के लिए अनसुटेबल है। मोर ससेप्टेबल टू ब्रेकेज, और ये क्या है, ब्रेकेज में ये क्या है कि ज़्यादा पॉसिबिलिटी है क्या है कि ब्रेकेज में चला जाए, ठीक है। तो यहाँ तक इसमें पॉइंट था और हम लोग आगे अब देखते हैं, आपका बच गया एक कंक्रीट का बच गया, तो उसको हम लोग अगले स्लाइड में देखते हैं कंक्रीट और जो भी टॉपिक है उसको हम लोग आगे पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस करेंगे, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, कंक्रीट स्लीपर पे। चलिए आते हैं अगले स्लाइड पे, इसको देखते हैं हम लोग। कंक्रीट स्लीपर के बारे में देखना है तो अगर कंक्रीट स्लीपर की बात करते हैं तो इस किससे बना होगा, ये सीमेंट होगा, सैंड होगा इसमें, और फिर आपका फाइन एग्रीगेट होगा, कोर्स एग्रीगेट होगा, ये सारा से क्या बनता है आपका कंक्रीट बनता है। तो यहाँ जो स्लीपर बनाना है आपको क्या करना है, कंक्रीट से बनाना है। तो these are two types of concrete sleepers. आपको दो तरह का कंक्रीट स्लीपर देखने को मिलता है, कौन कौन सा, तो एक री इन्फोर्स्ड होता है और एक क्या होता है, प्री स्ट्रेस्ड होता है। तो री इन्फोर्स करने का मतलब कि स्लीपर्स यूज करेंगे, उसमें क्या कर लेंगे हम लोग, छड़ वड़ का इस्तेमाल कर लेंगे, रीइंफोर्समेंट का यूज कर लेंगे। एक होता है आपका रीइंफोर्स्ड हो गया ये, और एक क्या होता है प्री स्ट्रेस्ड होता है। प्री स्ट्रेस में क्या होगा कि हम लोग क्या करते हैं इसको इस तरह से प्री स्ट्रेस में करते क्या है कि इस तरह से अगर कोई मान के चलते हैं कि इनको बनाना है, क्या स्लीपर्स बनाना है, तो इसमें हम लोग करते क्या है कि आ, सबसे पहले यहाँ पे एक इस तरह से तार को हम लोग खींच लेते हैं, ऐसे करते हैं। देखिए सबसे पहले एक तार को हम लोग खींच लेते हैं इस तरह से, आ, बहुत हाई स्ट्रेंथ में इसको क्या कर लेते हैं, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ में इसको क्या कर लेते हैं, खींच लेते हैं। अब बाद में इसको क्या करते हैं हम लोग फिल कर देते हैं, इसमें क्या करते हैं कंक्रीट को फिल कर देते हैं, ठीक है। अब उसके बाद क्या करते हैं, जब फिल हो जाता है, जब सूख जाता है, तब क्या करते हैं उस केस में इसको यहाँ से कट कर देते हैं, यहाँ से यहाँ से कट कर देते हैं। तो अब क्या होगा, आपका जो तार था या फिर जो भी छड़ वड़ का इस्तेमाल किया है, तो शुरू में तो टेंसाइल था, जैसे उसको छोड़ेंगे अब क्या करेगा, पूरा कॉन्क्रीट को क्या करेगा, कॉम्प्रेस करेगा। और हम जानते हैं कि कंप्रेसिव में क्या होता है, कॉन्क्रीट का स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इस तरह का जो बनता है उसको बोलते हैं क्या, प्री स्ट्रेस्ड, यानी कि इसको पहले से स्ट्रेस्ड किया हुआ था तो प्री स्ट्रेस्ड कॉन्क्रीट स्लीपर्स बोलता है। एक होगा क्या कि सिंपली इसमें क्या करेंगे, इस तरह का स्लीपर होगा, इसमें बस रीइंफोर्समेंट लगाया होगा। तो एक होगा आपका रीइंफोर्स्ड कॉन्क्रीट स्लीपर, एक होगा pre stressed concrete sleepers. Reinforced concrete sleepers are of two types. तो रीइंफोर्स दो प्रकार का होता है, थोरो टाइप स्लीपर इंपॉर्टेंट नहीं है, कंपोजिट टाई टाइप स्लीपर, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखते हैं, pre stressed concrete sleepers can eliminate the drawbacks of reinforced concrete, यानी कि प्री स्ट्रेस्ड कॉन्क्रीट क्या करता है, जो आपका रीइंफोर्स्ड कॉन्क्रीट का जो ड्रॉबैक था, जो प्रॉब्लम था, उसको क्या करता है, सॉर्ट आउट करता है। In this type concrete is put under very high tensile compression. इसमें क्या करते हैं, वेरी हाई टेंसाइल कंप्रेशन इसको क्या करते हैं हम लोग कंक्रीट को रखते हैं, ठीक है। जब कट करते हैं तो क्या होता है, उसमें बहुत ज़्यादा कंप्रेशन देखने को मिलता है। The design of pre stress concrete sleeper is based on, किस किस बेसिस पे ये डिजाइन किया जाता है, तो पहला है प्री स्ट्रेस की बात करते हैं तो किस पे डिजाइन होता है, the maximum permissible compressive strength, यहाँ जो होगा मैक्सिमम परमिसिबल कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो होगा दो सौ ग्यारह के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। याद करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, याद होता है तो ठीक है, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। Minimum cube crushing strength of concrete in the sleepers is चार सौ बाईस K G per centimetre square at twenty eight days, यानी कि क्रशिंग स्ट्रेंथ की बात करते हैं ट्वेंटी एट डेज पे तो कितना होना चाहिए इस केस में, चार सौ बाईस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए। Pre stressed wires are stressed at an initial stress of eight point eight two K G per centimetre square, यानी कि अगर बात करते हैं एट पॉइंट एट टू दिया है क्या, eight point eight two K G per centimetre square बोल रहा है। Pre stressed wires are stressed to an eliminate stress of eight point eight two K G per centimetre square पे क्या होना चाहिए, ये जो इनिशियल तार जो हम लोग खींच रहे हैं उसका eight point eight two K G per centimetre square से खींचा होना चाहिए। आगे बात करते हैं shock absorbing pad is provided at the rail seat. यहाँ पे क्या करते हैं, एक हम लोग shock absorbing rail seat, rail पे क्या करते हैं, रेल के नीचे क्या करते हैं, एक शॉक एब्जॉर्बिंग भी हम लोग लगा के रखते हैं। क्या करेगा कि prevent concrete sleeper to disintegrate and also to prevent hard riding. तो क्या करेगा, कॉन्क्रीट जो स्लीपर है उसके जैसे कि रेल है, रेल के नीचे हम लोग क्या रखेंगे, एक रेल सीट लगा के रखते हैं, जो क्या करेगा लोड को डिस्ट्रीब्यूट तो करेगा ही, साथ में क्या करेगा जो ये वाइब्रेशन की वजह से कंक्रीट को नुकसान पहुंचता है उसको भी क्या करता है, रोकता है। ये क्वेश्चन देखते हैं, the sleeper density for a broad gauge track is nine point five दिया हुआ है, ये स्लीपर डेंसिटी है। Find the number of sleepers required for one kilometre of track length. तो ट्रैक लेंथ दिया हुआ वन किलोमीटर, तो इसमें हमको देखना पड़ेगा सबसे पहले कि एक किलोमीटर ट्रैक लेंथ है तो इसमें छोटा छोटा यानी कि बारह बारह पॉइंट एट मीटर का होता है, लेकिन हम लोग तेरह मीटर अप्रॉक्स लेके चलते हैं। तो तेरह तेरह मीटर का कितना इसमें टुकड़ा एक किलोमीटर में लगा हुआ है, ठीक है, बता देगा, नंबर ऑफ टुकड़ा बता देगा, ठीक है। जब नंबर ऑफ टुकड़ा मिल गया तो उसमें एक टुकड़े में कितना स्लीपर्स हम लोग यूज कर रहे हैं तो वो अगर पता चल गया तो जितना टुकड़ा यूज कर रहे हैं उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली हमको मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कितना टुकड़ा है, कितना टुकड़ा का यूज हुआ है। तो एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है, तो आ, कितना होता है एक किलोमीटर में कितना होता है, एक हज़ार मीटर होता है। तो एक हज़ार को जब तेरह से हम लोग डिवाइड देंगे तो क्या बता, क्या बताएगा, नंबर ऑफ टुकड़ा बताएगा, नंबर ऑफ, नंबर ऑफ क्या बताएगा, टुकड़ा बताएगा।
नंबर ऑफ टुकड़ा बताएगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ टुकड़ा बताएगा तो यानी कि अब देखिए, अब यहाँ पे हमको चाहिए कि एक टुकड़े में कितना sleepers आ रहा है, तो कैसे निकलेगा, एन प्लस फाइव से निकलेगा। तो एन का वैल्यू क्या होता है, जो ये हम लोग जो लेंथ होता है ब्रॉड गेज का उसी को हम लोग एन रखते हैं। तेरह प्लस पाँच कितना हो गया, अठारह, यानी कि एक टुकड़ा होगा उसमें अठारह स्लीपर देखने को मिलता है। तो एक टुकड़ा में अठारह स्लीपर है, इसलिए इतना टुकड़ा में, इतना टुकड़ा में कितना हो जाएगा, तो अठारह से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो वन थ्री एट फाइव आ जाएगा इसका आंसर। आएगा one three eight four point six, लेकिन पॉइंट सिक्स में तो स्लीपर दे नहीं सकते हैं, तो हमको क्या करना पड़ेगा, राउंड नंबर में देना पड़ेगा, वन थ्री एट फाइव हमको स्लीपर देना पड़ेगा, ठीक है। तो आ, इसमें तो फिर और आगे हम लोग को देखना है, ब्लास्ट के बारे में पढ़ना है शायद, तो ब्लास्ट के बारे में देखेंगे, ब्लास्ट एंड फॉर्मेशन, ओके, तो याद नहीं हो पाएगा फिर, ठीक है। तो ब्लास्ट वाला टॉपिक अगले लेक्चर में हम लोग करते हैं, इसमें नहीं हो पाएगा, हो पाएगा, कुछ ना कुछ रह ही जाएगा, तो अगले क्लास में इसको बढ़िया से हम पूरा डिस्कस कर लेंगे ब्लास्ट को ही, ठीक है। तो मिलते हैं अगले क्लास में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।